Hello नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel super dream Jay में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ science के most important one liner question answer, जो दोस्तों ऑल एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों one liner question answer series का ये पार्ट नंबर 58 है। इससे पहले सभी पार्ट मैंने अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो सभी वीडियो का प्ले लिस्ट लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सभी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारी नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको एक लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, डिहाइड्रेशन में शरीर में मुख्यतः किस रसायन की कमी हो जाती है? डिहाइड्रेशन में शरीर में मुख्यतः किस रसायन की कमी हो जाती है? तो किसकी कमी हो जाती है? सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। किसकी दोस्तों? सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है गैसोहाल, गैसोहाल जो मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है किसका मिश्रण है ये दोस्तों? गैसोहाल जो मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है किसका मिश्रण है? तो किसका मिश्रण है दोस्तों? पेट्रोल तथा अल्कोहल का मिश्रण है। किसको दोस्तों? पेट्रोल तथा अल्कोहल का मिश्रण है जो गैसोहाल मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है वो पेट्रोल और अल्कोहल का मिश्रण होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन सी गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? इसमें दोस्तों पूछा गया है कौन सी गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? तो क्लोरीन गैस। ठीक है दोस्तों, क्लोरीन गैस जो होती है वो फूलों का रंग उड़ा देती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है लोहे में, लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन है। ठीक है दोस्तों, लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, कौन सी गैस ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है? कौन सी गैस ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है? तो कौन सी गैस? सल्फर डाइऑक्साइड गैस। ठीक है दोस्तों, कौन सी? सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है कार्नेलाइट किसका अयस्क है? कार्नेलाइट किसका अयस्क है? तो किसका अयस्क है दोस्तों? मैग्नीशियम का अयस्क है। कार्नेलाइट मैग्नीशियम का अयस्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित रहने वाला लवण कौन सा है? समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित रहने वाला लवण कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? Sodium chloride. सोडियम क्लोराइड जो समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित रहने वाला एक लवण है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है एस्प्रीन का रासायनिक नाम क्या होता है? एस्प्रीन का रासायनिक नाम क्या है? तो क्या है दोस्तों? एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल होता है। क्या है दोस्तों? एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल एस्प्रीन का रासायनिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, एस्प्रीन का रासायनिक नाम क्या होता है? एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? तो ताप पर निर्भर करती है। किस पर दोस्तों? ताप पर निर्भर करती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है चूने के पानी का रासायनिक नाम क्या है? चूने के पानी का रासायनिक नाम क्या है? तो क्या है दोस्तों? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड चूने के पानी का रासायनिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है आर डी एक्स में, आर डी एक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए क्या मिलाया जाता है? आर डी एक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो एल्यूमिनियम का चूर्ण मिलाया जाता है। किसका दोस्तों? एल्यूमिनियम चूर्ण मिलाया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है डालडा बनाने के लिए, डालडा बनाने के लिए किया जाता है, डालडा बनाने के लिए किया जाता है तो क्या किया जाता है? वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण किया जाता है। डालडा बनाने के लिए वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है दलहनी पौधे, दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तित करते हैं? दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तित करते हैं? तो किसमें करते हैं दोस्तों? नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं। किसमें दोस्तों? नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है टेलकम पाउडर बनाने में किस खनिज का प्रयोग होता है? टेलकम पाउडर बनाने में किस खनिज का प्रयोग होता है? तो दोस्तों यहाँ पे थियोफ्रेस्टस ये गलत लिखा हुआ है। टेलकम पाउडर बनाने में टाल्क, क्या दोस्तों? टाल्क खनिज का प्रयोग होता है। क्या दोस्तों? टाल्क खनिज का प्रयोग होता है। यह हल्के हरे या सफ़ेद रंग का होता है। ठीक है दोस्तों, जो कि बहुत ही चिकना एक खनिज होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट इसमें दोस्तों पूछा गया है न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन थे? न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? जेम्स चैडविक। ठीक है दोस्तों, न्यूट्रॉन की खोज किसने की है? जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है बारूद बनाने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? बारूद बनाने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो किसका दोस्तों? सल्फर का प्रयोग किया जाता है। बारूद बनाने में सल्फर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है आईसी चिप बनाने में किसका प्रयोग होता है? आईसी चिप बनाने में किसका प्रयोग होता है? तो सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप बनाने में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है सबसे कठोर धातु कौन सा है? सबसे कठोर धातु कौन सा होता है? तो कौन सा दोस्तों? प्लेटिनम। ठीक है दोस्तों, प्लेटिनम सबसे कठोर धातु होता है। कौन सा दोस्तों? प्लेटिनम सबसे कठोर धातु होता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करा दिए हैं। तो दोस्तों आपको बताना मेरा वीडियो को कैसा लगा। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपका कोई कमेंट है, सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसको टाइप कीजिए, उसका रिप्लाई मैं जरूर दूंगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।